अगर हम काम करने के तरीके में छोटे-छोटे बदलाव लाएं तो हमारी डे टू डे लाइफ बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होने लग जाती है, परफेक्शन की तरफ जाने लग जाती है। ज़िंदगी हमें बहुत खूबसूरत और आसान लगने लग जाती है। इन्हीं थॉट के साथ आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। ये कपड़ों वाली पिन है। ये मैं सारी डिफरेंट साइज़ की एक साथ लेके नहीं आई। जब एक सेट लाती हूँ और उनमें से कुछ टूट जाती हैं तो मैं दूसरी क्लिप डिफरेंट साइज़ का लाती हूँ, क्योंकि ये सारी क्लिप्स अलग-अलग अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीके से यूज़ होती है। जैसे कि डस्टबिन, मैं जब इसमें इवन स्मॉलेस्ट साइज़ का लाइनर बिछाती हूँ वो भी मेरी डस्टबिन के लिए बड़ा होता है, और जब इसमें आप कुछ डालते हैं तो वो निकलने लग जाता है। तो उसके लिए मैं ये लाइनर का साइड रोटेट करके उसमें क्लिप लगा देती हूँ। अब क्योंकि डस्टबिन का माउथ जो है, जो एज है वो चौड़ी है, तो ये पतली वाली पिन उस पर फिट नहीं होती, वो फंक्शन पूरा नहीं कर रही है, और छोटी वाली पिन तो उसमें ठीक से बैठती भी नहीं है। तो इस तरह से अलग-अलग क्लिप कपड़े सुखाने के काम में तो आती ही है, घर के अलग-अलग कामों में भी हेल्प कर देती है। आपने एक चीज़ और नोटिस किया होगा मेरे वीडियो में कि मैं जो किचन के टॉवल हैं या काउंटर टॉप पोंछने के लिए कपड़ा है वो फ्रिज और काउंटर टॉप के बीच के स्पेस में सुखाती हूँ। इस तरह से ये बहुत गंदा दिखता है, तो मैं उसको नीचे की तरफ हैंग करके पिन लगा देती हूँ। अगेन यहाँ पे जो अदर दो साइज़ की क्लिप है वो फिट नहीं होगी, छोटी वाली तो स्लिप ही हो रही है। कपड़े सुखाते समय अगर आप पतली पिन लगाते हैं जैसे कि ये और इवन the smaller one, दोनों वर्क कर रहे हैं, बट वो लंबी वाली पिन से कपड़े सिकुड़ने लग जाते हैं, एक जगह पे फिक्स नहीं है, वाइल छोटी वाली से एक जगह पे फिक्स हैं। फिक्स रहने से वो कपड़े रिंकल नहीं पड़ते और अच्छे से सूख जाते हैं। कपड़े सुखाने के लिए मेरे पिछले वीडियो में आपने देखा होगा कि मैं ये हैंगर यूज़ करती हूँ। इस पे वो छोटी वाली क्लिप तो फिट ही नहीं हो रही है और ये मिडिल साइज वाली अच्छे से फिट हो गई है। इवन विंडो की ग्रिल में कपड़े सुखाने के लिए आपको डिफरेंट साइज की पिन चाहिए होगा, तो आप अलग-अलग ना लाके आप जब जाएं अलग डिफरेंट टाइप की पिन लेके आएं, एक साथ नहीं। पिन को कभी भी धूप में ना छोड़ें, वो प्लास्टिक की होती हैं।
धूप में ख़राब हो जाएंगी। तो उसके लिए एक तरह का मैंने ये कार्डबोर्ड का बॉक्स बनाया है और उसी में क्लिप को स्टोर करके रखती हूँ, कपड़े सुखाते समय यूज़ करती हूँ। आप ये देख रहे हैं फ़ोन और वहाँ पे एक और गैजेट है, उसके वायर मैंने फोल्ड करके तो रखे हैं बट ये बहुत ही बेकार दिख रहे हैं। तो इसके लिए मैंने एक इस तरह का कार्डबोर्ड का ऑर्गेनाइज़र बनाया पुरानी कुर्ती का, और इसमें मैंने ये फ़ोन रख दिया। उसका वायर भी उसी के अंदर फिट हो जाएगा, काफ़ी नीट दिखेगा इस तरीके से, और फ़ोन लिफ्ट करना भी इजी हो गया। अभी भी आप पीछे देखिए कुछ वायर लटक रहे हैं, तो उसके लिए ये जो फ़िल्टर है, जो हमारा वाटर प्यूरीफायर होता है उसका फ़िल्टर जब हम चेंज कराते हैं तो वो कुछ इस तरह से होता है। इसको मैंने पेंट करके और जो नर्फ गन की बुलेट होती है टूटी हुई, उसको पीसेस में कट करके चिपका दिया है। दो फ्लावर की स्ट्रिंग को वायर से बांध के वहाँ पे रख दिया है उसी फिल्टर के, आप बोल सकते हैं वास में। इस तरह से वायर हाइड हो गया। इवन आप ये देख रहे हैं, ये मेरे फ़ोन का वायर है लैंडलाइन वाले का, ये दूसरा है, पिछला वाला इंटरकॉम था। तो इसमें मैंने एक DIY ये वूल की लड़ी बनाई है। इसे देख के कोई बताएगा भी नहीं कि यहाँ पे एक वायर भी लटक रहा था। इस तरह से जो केबल कनेक्शन के इंटरनेट के वायर होते हैं वो दीवार में बाहर ही करना पड़ता है, कंसील नहीं होते, तो उसको मैंने सेम कलर से पेंट कर दिया है। आप विम बार अगर यूज़ करते हैं या इस तरह से डिश सोप, तो बर्तन मांजते मांजते जब भी आप बर्तन स्क्रब करते हैं तो उसकी थोड़ी बहुत गंदगी वो स्क्रब में रह जाती है, और जब आप सोप उठाते हैं तो वो डिश बार गंदा हो जाता है। तो उसके लिए आप इस तरह से उसमें पानी डालिए, उसको अच्छे से धो लीजिए और फिर उसको धोने वाले बर्तन में ही किसी में पलट लीजिए। इस तरह से आपका वो डिश सोप साफ हो गया और ये जो आपका लिक्विड निकला है इससे आप बर्तन साफ कर सकते हैं। इस तरह से आपका वो ड्राई भी रहेगा सोप अलग से और गंदा भी नहीं होगा। बर्तन धोने के बाद ये स्क्रब पैड धोना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें बैक्टीरिया वगैरह ग्रो हो जाते हैं। उसके लिए मैं अलग से पानी गर्म नहीं करती। जब भी मैं पोटैटो या एग बॉयल करती हूँ उसी को एक बर्तन में पलट लेती हूँ। बर्तन स्टैंड पे रखिए, नहीं तो आपका काउंटर टॉप का मार्बल गर्म होने की वजह से ख़राब हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा लिक्विड सोप या इवन वॉशिंग पाउडर डालिए, दो तीन ड्रॉप या फिर आप लगभग एक ढक्कन डेटॉल डालिए और उस पर अपने ये स्क्रब पैड दस मिनट के लिए डुबा दीजिए।
मैं पुराना नाइफ यूज़ कर रही हूँ उसको मिक्स करने के लिए। उसके बाद इनको अच्छे से आप क्लीन वाटर से साफ कर दीजिए। ये कुछ इस तरह से चमक जाएंगे जैसे कि आ, कभी गंदे हुए ही नहीं थे। ये जो पानी बचा है सोप वाला, इससे मैंने जो स्क्रब पैड के होल्डर हैं उनको वॉश कर लूँगी, वो भी तो गंदे होते ही हैं। साफ हो गया है देखिए। और जो ये पानी बचा हुआ है इसमें मैं जो किचन का काउंटर साफ करने का कपड़ा है वो डुबा दूंगी और उसको भी वॉश कर लूँगी। बचत करने के साथ एक बहुत बड़ी बात यहाँ पे ये है कि जब आप वही पानी पोटैटो वाला यूज़ करते हैं और सेम सोप वाला अगेन एंड अगेन यूज़ करते हैं तो आप गैस और सोप दोनों बचा रहे हैं, क्योंकि गैस जब हम जलाएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड से और वॉशिंग पाउडर से दोनों से इन्वायरमेंट ख़राब होते हैं। अगर आप मार्केट से इस तरह की मिठाई लाते हैं जैसे कि रसगुल्ला या गुलाब जामुन, तो उसकी Chashni हमें फेंकनी पड़ती है। तो उसका यूज़ करने का तरीका ये है कि आप उसको जब हलवा बनाएं सूजी का या किसी का, उसमें यूज़ कर लीजिए, या जब भी आपको मखाने को या सलोनी को शुगर की कोटिंग देनी है तो आप यही Chashni यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से पैसे बचा सकते हैं। ये जो कृष्ण कन्हैया जी हैं, इनकी जो ड्रेस है वो मैंने खुद ही स्टिच की है। मेरे पास एक ब्लाउज़ का कपड़ा था जिसको मैं अभी आसन बना रही हूँ, तो साइड से मैंने पीको तो कर लिया, लेस लगाना बाकी है। उसके साइड से इस तरह का कपड़ा निकला हुआ था तो उसी को मैंने स्टिच करके लेस लगा के ये ड्रेस बना दी है। एक ये बोरी है तो इसको मैंने हाफ फोल्ड किया और उसका छोटा सा टुकड़ा से मैंने हैंडल बना दिया। साइड को विड्थ देने के लिए मैंने उसमें साइड से भी स्टिचिंग की हुई है। ये स्ट्रिंग बीच में लगा दूंगी। साइड को स्टिच करने के लिए मैंने पहले उसको फोल्ड कर दिया और उसको एक क्लिप से सिक्योर कर दिया। इसी तरह दूसरी तरफ भी फोल्ड कर लेंगे। ये बैग कुछ इस तरह बना है। इसमें मैंने एक ही हैंडल लगाया है क्योंकि ये मुझे डोर पे हैंग करना है मिल्क पाउच के लिए। इसको मैंने डोर पे स्ट्रिंग की हेल्प से हैंग कर दिया है और ये कुछ इस तरह दिख रहा है। क्योंकि ये काफ़ी ब्रॉड है तो इससे मिल्क डालना और निकालना दोनों ही काफ़ी कंफर्टेबल है और ये बोरी का है इसलिए स्ट्रॉन्ग है, लटक नहीं रहा है। ये मेरा फर्स्ट ट्राई था इसलिए मैंने इसको क्लोथ से कवर नहीं किया। नेक्स्ट टाइम मैं इसको क्लोथ से कवर करूंगी तो ये और ज़्यादा नीट एंड फिनिश दिखेगा। Thank you.